इस वीडियो के माध्यम से डेट एंड टाइम कैटेगरी के फंक्शन, चार फंक्शन आज एक्सप्लोर करेंगे हम, Date Value, Weeknum, Days और Days360। तो आगे चलते हैं वीडियो में, एक एक करके चारों फंक्शन को एग्जाम्पल के जरिए इसे सीखते हैं और इसका यूज, इसका इंप्लीमेंटेशन करके देखते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Innozant चैनल को और बेल आइकन को दबाइए excel और करियर मोटिवेशन वीडियोस देखने के लिए।
सबसे पहला फंक्शन आज इंट्रोड्यूस करूंगा weeknum। चार फंक्शन के सीरीज में सबसे पहला फंक्शन weeknum की बात करेंगे। Weeknum क्या करता है उसकी बात करते हैं। इक्वल टू weeknum, नाम से ही लग रहा है वीक नंबर। एक साल में टोटल कितने 52 वीक के आसपास के आसपास के 52 वीक, ठीक, लीप ईयर वाला चक्कर ना हो तो। तो weeknum फंक्शन क्या करता है, it returns the week number in the year. Week number, जो भी डेट पास करूंगा मैं, वो डेट जो है उसका वीक नंबर कौन सा है वो बताने का काम किसका, weeknum फंक्शन का। जैसे कि मैंने पास किया weeknum, ये रहा सीरियल नंबर का मतलब क्या, वैल्यू की बात कर रहा है, ये रहा डेट। 1 जनवरी 2020 कौन सा वीक होना चाहिए, वीक नंबर 1, ब्रैकेट बंद और एंटर। ठीक है, इसका फॉर्मेट चेंज करना होगा, यहां पे जाएं और यहां से इसको क्या बना देंगे हम लोग, नंबर बना देंगे, तो ये नंबर में कन्वर्ट हो जाएगा। इस तरीके से आपने पता कर लिया कि ये जो 1 जनवरी 2020 है वो पहला वीक है। ठीक है जी, अब थोड़ा सा डेट को आगे बढ़ाते हैं। अगर 1 जनवरी की जगह पे मैं 2 करूं, 3 करूं, 4 करूं, 5 6 7 तक क्या होना चाहिए, वीक 1 करके देखते हैं। 3 जनवरी वीक 1, बिल्कुल सही बात है। 4 तारीख को भी वीक 1 ही होना चाहिए, 4 को वीक 1, तो फिर तो 5 को भी वीक 1 होना चाहिए। 5 तारीख को भाई 1 से 7 तारीख तक क्या वीक 1, 8 से 15 क्या वीक 2, ऐसे ही होना चाहिए। तो इस हिसाब से हम डाल देते हैं 5। ये क्या चक्कर है, ये 5 जनवरी को वीक नंबर 2 कैसे आ गया? 5 जनवरी को वीक नंबर 2 इसलिए आ गया क्योंकि जरूरी थोड़ी है कि हर एक साल का पहला दिन तो वो 1 तारीख होगा, ये तो कंफर्म है, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि उस साल का जो पहला दिन होगा वो संडे होगा। क्या सीखते हैं डेट एंड टाइम में, क्या सीखा है? डिफॉल्ट की जब बात आती है तो दिन कहां से स्टार्ट, संडे। ये जो weeknum फंक्शन क्या कंसीडर करके चलता है ये बताने की कोशिश करता हूं। ये मांगता है आपसे कि, मांगता और मानता है कि जो डेट होना चाहिए वो 1 तारीख होना चाहिए पहले वीक के लिए, डेट होना चाहिए फर्स्ट जैन, और उस दिन जो दिन होना चाहिए वो होना चाहिए संडे। ऐसी क्या गारंटी है कि उस दिन हर एक साल के 1 तारीख को संडे ही होगा? आंसर है नो। जैसे कि कैलेंडर को चेक कर लेते हैं कि क्या इशू क्या था? तो हम चलते हैं यहां पे, अब चले गए यहां से ले लेते हैं जनवरी। 1 जनवरी 2020 को संडे नहीं था, 1 जनवरी 2020 को वेडनेसडे था, लेकिन इसके हिसाब से दिन कब शुरू हो गया होगा? संडे को, तभी वो 3 दिन आगे चल रहा है, तो 5 तारीख को ही, मतलब फिफ्थ को ही आ गया वीक नंबर 2। अब आपका सवाल होना चाहिए कि सर मेरा तो वेडनेसडे था, अगर वो संडे से स्टार्ट कर लेगा तो मेरा ये वीक को गड़बड़ करके रख देगा। बिल्कुल सही बात है, वीक को गड़बड़ करके रख देगा। तो वो आपका वीक गलत नहीं करे, उसके लिए आपके पास ऑप्शन होना चाहिए कि आप इसको बोल सको नहीं भाई साहब मेरा कब संडे नहीं, मेरा तो वेडनेसडे से स्टार्ट हुआ था, तो ये वीक का सीरीज जो उठाएगा सही निकल आएगा। बात समझ आ रही है? ऐसे सिचुएशन में आप इन साहब को बताएं रिटर्न टाइप, आप इनको देंगे रिटर्न टाइप, यहां पे जाएंगे कॉमा लगाएंगे और आप इन्हें बताएंगे कि भाई साहब मेरा संडे नहीं, मेरा तो वेडनेसडे, ऐसे। अब 5 तारीख को भी वीक 1, 6 तारीख को भी वीक 1 और 7 तारीख को भी वीक 1, सिर्फ कहां जाके वीक 2, ये 8 जाके वीक 2। ठीक है, ये weeknum का कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझ में आया। अब उससे आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट फंक्शन बात करेंगे date value. Date value function क्या करता है वो बता देता हूं पहले, आप इसको पहले समझिए। वो डेट जो कि दिखने में डेट हो लेकिन एक्चुअल में हो वो टेक्स्ट, उसको मेरा ये फंक्शन जिसका नाम है Date Value किसमें कन्वर्ट करता है, वैल्यू में कन्वर्ट कर देता है, वो वैल्यू जो कि उस डेट को रिप्रेजेंट करता है। फिर से रिपीट करें, वो डेट जो कि दिखने में डेट हो, जैसे कि यहां पे मैंने लिख दिया 12 अगस्त 2020, ये अभी डेट है, लेकिन अगर मैंने इसके आगे अपॉस्ट्रोफी लगा दिया, अब क्या हो गया, ये डेट है या टेक्स्ट हो गया? अब ये हो गया टेक्स्ट, लेकिन दिखने में क्या है ये डेट। तो वो डेट जो कि दिखने में हो डेट बट एक्चुअल में हो वो टेक्स्ट, ये टेक्स्ट है, उसको मेरा ये फंक्शन Date Value किसमें कन्वर्ट कर देता है, वैल्यू में कन्वर्ट कर देता है। ये देखो मांगेगा आपसे डेट टेक्स्ट, ये रहा डेट टेक्स्ट दे दिया आपने, इसको किसमें कन्वर्ट कर देगा, वैल्यू में लेकर आ जाएगा। Date Value, डेट की वैल्यू होती है ना, तो उसकी ओरिजिनल वैल्यू उठा के लेकर आ जाएगा, वैल्यू में कन्वर्ट कर देगा। कैसे, फॉर्मेट अभी आ गया, यहां से इसको कस्टम में जाके यहां से नंबर बना दो, ये है वैल्यू, ठीक है। उसको मेरा ये फंक्शन किसमें कन्वर्ट कर दिया, वैल्यू में कन्वर्ट कर दिया, वो वैल्यू जो कि उसी डेट को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर इस वैल्यू को अगर आप यहां से डेट बना दो तो वो डेट है 12 अगस्त, देख लीजिए, समझा, वो डेट है। ये फंक्शन होता है Date Value. Date Value का मतलब क्या होता है, जो जिस वैल्यू पे डेट असाइन हो रखा होता है वो डेट की वैल्यू उठा के लेकर आ जाता है, लेकिन आपका जो डेट है वो टेक्स्ट के फॉर्मेट में होना चाहिए।
ठीक है, ये था आपका Date Value फंक्शन। ये जितने फंक्शन अभी आपको कराता जा रहा हूं, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, कॉन्सेप्ट्स बता रहा हूं, सिर्फ बता रहा हूं कि फंक्शन काम क्या करता है बस। इसके एग्जाम्पल के सीरीज फिर से लेकर आऊंगा, एग्जाम्पल्स भी कराना है अभी, अभी तो कॉन्सेप्ट बताया है। ठीक है, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे मूव करते हैं। अब बात करते हैं डेज और Days360, ये दो फंक्शन की बात कर रहा हूं। पहले बात कर लेते हैं डेज। ये सीधा सीधा, इसमें कोई वो नहीं दिक्कत है। आप इक्वल टू पास करें, ये माइनस ये, डेट के कॉन्सेप्ट में ये भी चलता है, डेट के कॉन्सेप्ट में ये भी चलता है। उसी तरीके से आप इक्वल टू पास करें, डेज पास करें, ये कॉमा ये, ये भी चलता है। समझ आया बात? मतलब आप डेट के कॉन्सेप्ट में या तो आप एंड डेट में से स्टार्ट डेट को माइनस कर दें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, या दूसरा ऑप्शन डेज फंक्शन सीधा सीधा डेट का डिफरेंस निकाल देगा कि इस डेट और इस डेट के बीच में कितने डेज का गैप है। नहीं, सीधा सीधा 11 दिन। अगर मैं यहां पे लिख दूं 1 अगस्त 2020 और यहां पे मैं लिख दूं 31 अगस्त 2020, ये देख लीजिए कितने दिन का गैप है, सीधा सीधा 30 दिन। ये फंक्शन था डेज। अब बात करते हैं Days360। कम होता है यूज लेकिन काम का फंक्शन है, बट कहां होता है यूज Days360, वो बात कर लेता हूं। है ये डेज ही, सेम फंक्शन है, लेकिन Days360 हम लोग वहां यूज करेंगे जिसका अकाउंटिंग सिस्टम 360 डे ईयर हो। ये 360 डे ईयर का मतलब क्या होता है, कुछ कंट्री जैसे यूरोपियन कंट्री है वहां पे 360 डेज का फॉर्मेट चलता है। कैसे? जिसका अकाउंटिंग सिस्टम 12 इंटू 30 डेज वाला चक्कर, हर एक महीने को 30 डेज मान के चलते हैं। It shows the number of days between two dates based on a 360 day year, that means 12 30 day month, 12 into 30। Use this function if your accounting system is based on 12 30 days month. अगर मैं यहां पे, यहां पे अगर मैं लिख दूं इक्वल टू Days360 और मैं पास कर दूं स्टार्ट डेट ये कॉमा एंड डेट ये, ब्रैकेट बंद, ये यूएस मेथड चल गया, हम लोगों जैसा पैटर्न है इसका। ये देखिए 30 डेज, सीधा सीधा डेज जैसे कहानी निकाल दिया, ये भी तो डेज फंक्शन भी तो यही करता। अब इसी में आप पास कर दें, यहां पे चूंकि मेथड आपने नहीं पास किया था, अगर आप कोई मेथड नहीं पास करोगे तो ये बाय डिफॉल्ट यूएस मेथड उठाता है। लेकिन अगर आप यूरोपियन मेथड ले लें, इसको ट्रू कर दीजिए, कौन सा मेथड चल गया अब ये यूरोपियन मेथड, ये हो गया पैटर्न इसका अलग 29। इस तरीके से आप डेज और Days360 यूज करेंगे। Days360 स्पेसिफिक जगह पे यूज होता है जिनका अकाउंटिंग सिस्टम 360 डे ईयर है, तब आप यूज करोगे Days360। अदरवाइज हम लोग हमेशा कौन सा यूज करते हैं, डेज।
उम्मीद करता हूं ये चारों फंक्शन का मैंने अभी concept, again I am repeating, concept सिखाया है, ये समझ में आया होगा। अब इनके एग्जाम्पल्स को एक्सप्लोर करना स्टार्ट करेंगे, जिसमें एक्चुअल में देखिए होता क्या है, किसी भी फंक्शन का इंडिविजुअल कोई पावर नहीं होता है, वो जब किसी दूसरे फंक्शन के साथ एसोसिएट किया जाता है, उसके साथ जब नेस्टेड किया जाता है, पावर तब बढ़ता है। तो अब वो टाइम आ गया है कि जब मैं आगे की वीडियोस बनाऊंगा आप लोगों के लिए डेट एंड टाइम का, उसमें मैं क्या लेके आया करूंगा, उसमें उन सारे चीजों को एसोसिएट कर करके तब उस फंक्शन की पावर बढ़ाएंगे, तब आपको समझ में आएगा अच्छा जो ये Days360 यूज किया था, अच्छा डेज ईओ मंथ में से वीकडेज माइनस, वीकडेज में से ईओ मंथ माइनस, ये वाली कहानी तब करेंगे। अब आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में डेट एंड टाइम फंक्शन के इसी सीरीज में एक कॉन्सेप्ट अभी आना बाकी है, उसके लिए आपको नेक्स्ट वीडियो का वेट करना होगा, और वो सबसे बेहतरीन कॉन्सेप्ट में से एक जिसका नाम है, तो अब आपसे मिलता हूं उसी फंक्शन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.